नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Jaiprakash Yadav, teacher and novel writer. मैं आज आपको इस वीडियो के माध्यम से बताने वाला हूं कि 2021 का BOARD EXAM कब होगा, सही समय सीमा क्या होगी, तो आप इस वीडियो के साथ बने रहे। दोस्तों, हमारे मैथमेटिक्स वाले चैनल पर बहुत से कमेंट आ रहे थे कि सर बताइए UP BOARD 2021 का EXAM कब होगा। कोई कह रहा था कि जनवरी के लास्ट में होगा, तो किसी का विकल्प था कि क्या 18 फरवरी से होने वाला है। तो दोस्तों ऐसा कुछ नहीं है, BOARD EXAM 2021 का न जनवरी में होगा न फरवरी में होगा, ये एकदम से क्लियर हो गया है। ये EXAM होगा मार्च में, और कब होगा इसका कोई निश्चित समय अभी नहीं तय किया गया है कि कब होगा, अर्थात कोई TIME TABLE नहीं है। इसके लिए पेपर में भी आउट हुआ था, जो हम आपके सामने बताने वाले हैं कि क्या चीज़ था। देखिए, दिया है पेपर में हेडिंग, ये अमर उजाला का पेपर है, इसमें दिया है फरवरी तक बोर्ड परीक्षाएं नहीं होगी, और इसमें विस्तृत रूप से दिया है महामारी के कारण अगले साल होने वाली बोर्ड परीक्षाओं को फरवरी तक के लिए टाल दिया गया है। केंद्रीय शिक्षा मंत्री डॉक्टर रमेश पोखरियाल निशंक ने मंगलवार को इसकी घोषणा की। उन्होंने जनवरी और फरवरी 2021 में बोर्ड परीक्षाएं नहीं होने की बात बताई है। देश भर के शिक्षकों के साथ सीधा संवाद करते हुए केंद्रीय मंत्री ने साफ किया कि अभी के हालात को देखते हुए जनवरी और फरवरी में परीक्षाएं करा पाना संभव नहीं है। दोस्तों, तो ये क्लियर हो गया इस बात से कि जनवरी और फरवरी में कोई भी BOARD EXAM नहीं होंगे। और उसके बाद भी दिया है मार्च की तारीखों के लिए हालात का आकलन किया जा रहा है, अर्थात ये परीक्षाएं मार्च में संभावित है, मार्च में हो सकती है। कब होगी उसके लिए कोई समय सीमा नहीं तय किया गया है कि किस तारीख से किस तारीख तक होगी। दोस्तों, आज के इस वीडियो में फिलहाल यहीं तक। अब जो ही नया समय आएगा, नया TIME TABLE आएगा, हम आपको वीडियो के माध्यम से तुरंत अवगत कराएंगे। बस इस वीडियो में इतना ही। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल वाले आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि आप हमारे साथ हमेशा जुड़े रहें।